आपने अपनी ज़िंदगी में कई सारे ऐसे लोगों को देखा होगा जिनकी कई तरह की बुरी आदतें होती हैं और उनकी बुरी आदतों का पता लगने के बाद आप भी उनसे दूरी बना लेते हैं। वास्तुशास्त्र के अनुसार व्यक्ति की बुरी आदत उसके जीवन में आने वाली परेशानियों का कारण बन जाती है। लेकिन कई बार व्यक्ति को अपनी बुरी आदतों के बारे में पता नहीं होता है और वह परेशानियों में घिर जाता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार अपनी बुरी आदतों के कारण मनुष्य में नकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है और इससे व्यक्ति के घर में लड़ाई झगड़ा होना शुरू हो जाता है। इसके बाद व्यक्ति का हर काम बिगड़ना, कोई भी काम में सफलता नहीं मिलना और शुभ कार्य में रुकावट आना आदि समस्या आती रहती है। इसलिए आज हम आपको इन बुरी आदतों के बारे में बता रहे हैं जिनसे आपको तुरंत ही दूरी बना देनी चाहिए। कपड़े को बिखरने की आदत। कई लोगों को आदत होती है कि वह अपने घर में कपड़े भी बिखेर कर रखते हैं और वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में गंदे कपड़े बिखेर कर रखने से बुरा समय शुरू हो जाता है। इसलिए आपको गंदे कपड़े को तुरंत ही धो लेना चाहिए और साफ कपड़ों को एक जगह सही से रखना चाहिए। ऐसा करने से आपका घर भी व्यवस्थित और साफ सुथरा दिखाई देगा, जबकि वास्तुशास्त्र के अनुसार आपके घर के लिए भी अच्छा रहेगा। जूते चप्पलों को फेंकने की आदत। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बाहर से आने के बाद घर में जूते चप्पल ऐसे ही उतार देते या फेंक देते हैं, लेकिन ऐसा करने से घर तो पूरी तरह खराब दिखेगा ही और वास्तुशास्त्र के अनुसार भी इसे सही नहीं बताया गया है। कई लोग घर के मुख्य दरवाजे के बाहर ही जूते चप्पल रखने का स्टैंड बना देते हैं, जिससे भी नकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव रहता है। इसलिए अगर परिवार की खुशियों को बर्बाद नहीं करना चाहते तो इस आदत को सुधार लें। झूठे बर्तन रखने की आदत। वास्तुशास्त्र के अनुसार ऐसा बताया जाता है कि कभी भी सिंक में झूठे बर्तन नहीं रखने चाहिए। ऐसा करने से घर के सदस्यों की तबीयत खराब होने लगती है। इसलिए आपको अपनी आदतें सुधार लेनी चाहिए। इससे माँ लक्ष्मी भी नाराज होती है और हमेशा के लिए आपका घर छोड़कर चली जाती है।